नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी को udaan ias academy के ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर। मेरा नाम रवि गोयल है। दोस्तों, जैसा कि आप सभी को पता होगा, छात्रावास अधीक्षक यानी कि हॉस्टल वार्डन की परीक्षा 15 सितंबर को आयोजित होनी है। तो यहाँ से देखा जाए तो लगभग 35 दिनों का समय शेष बचा है। अब 35 दिन कम नहीं होते हैं और अगर देखा जाए हॉस्टल वार्डन की परीक्षा के लिए तो 35 दिन बहुत हैं। इन 35 दिनों में आपकी तैयारी कहीं ना कहीं निर्णायक साबित होने वाली है। इन 35 दिनों का बहुत अच्छी तरीके से यूटिलाइज करना है, अपने अंदर में विश्वास बना करके रखना है कि हां आपका सिलेक्शन होना तय है, तब जाकर सिलेक्शन की संभावना बनती है। बहुत सारे बच्चे मुझे मैसेज कर रहे हैं, कॉल कर रहे हैं, क्लास में अगर मैं जा रहा हूं तो मुझसे बातचीत कर रहे हैं कि सर डर लग रहा है कि 35 दिन शेष बचा है, और दूसरा डर यह भी सता रहा है कि छह साढ़े छह लाख लोगों ने फॉर्म भरा है और पदों की संख्या केवल 300 है, तो कैसे सिलेक्शन हो पाएगा सर, हम कैसे फाइट कर पाएँगे? छह साढ़े छह लाख बच्चे एग्जाम में बैठेंगे, 300 पदों की संख्या है, तो फिर कैसे सिलेक्शन ले पाएँगे? तो आप ये सब चीजों को छोड़िए, कितने लोग फॉर्म भरे हैं, कितने लोग एग्जाम में बैठेंगे, आप अपने पर विश्वास रखिए, आप अपनी तैयारी पर विश्वास रखिए, जो आपने तैयारी की है उस तैयारी पर आप विश्वास रखिए। और मैं तो बच्चों को समझाता हूं, थोड़ा सा आंकड़े को समझना, आपको अपने आप कहीं ना कहीं अपने अंदर में कॉन्फिडेंस आएगा। आप छह साढ़े छह लाख फॉर्म को छोड़िए, बच्चे बोलते हैं छह से साढ़े छह लाख फॉर्म भरे गए हैं, इतने बच्चे एग्जाम में बैठेंगे, छह से साढ़े छह लाख फॉर्म भरे गए हैं लगभग, और पदों की संख्या कितनी है? तीन सौ, तीन सौ पद हैं। कैसे सिलेक्शन लेंगे सर, कैसे? सबसे बड़ा प्रश्न चिन्ह है ये। तो मैं बोल रहा इसको आप देखो ही मत, फॉर्म की संख्या को देखो ही मत। फॉर्म इतने ज्यादा भरे जाने के पीछे बहुत सारे कारण हैं। एक कारण तो यह भी है कि शैक्षणिक योग्यता को बारहवीं पास रखा था, शैक्षणिक योग्यता बारहवीं पास था। एक वजह यह भी है कि फॉर्म की संख्या आपको ज्यादा देखने को मिल रही है। दूसरा, फ्री है फॉर्म, जैसा कि आप सभी को पता है, तो फॉर्म भर दो, फॉर्म भरने में क्या जाता है, एग्जाम मन किया तो दे, दे देंगे, नहीं मन किया तो नहीं जाएँगे देने। तो बहुत सारे कारण हैं। बेरोजगारी इतनी चल रही है कि फॉर्म तो कम से कम भरो, कोई एग्जाम तो आया, एग्जाम तो कम से कम दे देते हैं हम, होगा तो ठीक, नहीं होगा तो ठीक, कम से कम एग्जाम का फॉर्म तो भरते हैं, देखा जाएगा जो भी होगा। बहुत सारे कारण हैं। तो शैक्षणिक योग्यता को बारहवीं पास रखना, फ्री में फॉर्म भरे जा रहे हैं, बेरोजगारी इतनी ज्यादा है, हर युवा फॉर्म भरा है, जो बेरोजगार है वो हर युवा फॉर्म भरा है हॉस्टल वार्डन का। इवन जो पीएससी का दो तीन बार मेंस दे चुका, इंटरव्यू तक जा चुका, फाइनल पोस्ट नहीं मिल पाया, वो भी बच्चा जो है वो फॉर्म भरा है हॉस्टल वार्डन का। तो फॉर्म की संख्या इसलिए भी ज्यादा आपको दिखाई दे रही है। तो फॉर्म की संख्या देखकर आप डीमोटिवेट मत होइए। आप ये समझिए कि 100 प्रश्न पूछे जाएँगे और ये 100 प्रश्न जो है ये 100 अंकों के पूछे जाएँगे। ये 100 प्रश्न पूछे जाएँगे 100 अंकों के। 100 अंकों में 70-80 प्लस करना है आपको, ये मान के चलिए 70-80 प्लस करना है। आप इसको देखिए, ये गणित लगाइए, आप इधर पे गणित मत लगाइए कि यहाँ से यहाँ आना है, ये व्यर्थ की बात है कि यहाँ से यहाँ आना है, कैसे आएँगे, असंभव जैसा लगेगा। लेकिन 100 में से आप 70-80 नंबर स्कोर कर पाएँगे, ये थोड़ा संभव लगता है। 70-80 नंबर आपको क्रॉस करना है, 70 प्लस 80 प्लस आपको क्रॉस करना है, तो आपका कहीं ना कहीं 300 पदों में कहीं ना कहीं चयन हो ही जाएगा। तो आप इधर का गणित मत लगाओ, जहाँ पे आपको थोड़ा पॉजिटिव रिस्पॉन्स लगे सोचने में, वो सोचो। इधर का गणित लगाना ही नहीं होता, गणित आपको इधर पे लगाना है कि 100 अंक हैं, 70 प्लस 80 प्लस करना है तो कहीं ना कहीं सिलेक्शन का संभावना बन जाएगा। और अब 70 प्लस 80 प्लस करने के लिए सिलेबस को छान लो, कहाँ से मैं कितना स्कोर कर पा रहा हूँ टेस्ट में, कहाँ पे मेरी कमी है, कहाँ पे मैं और अच्छा कर सकता हूँ। सिलेबस को दिमाग में लाओ कि सर कंप्यूटर बनेगा 30 प्रश्न का, 30 अंक का, इसमें कितना कर सकता हूँ। गणित से 25 प्रश्न आएँगे 25 अंक के, इसमें कितना कर सकता हूँ। बाल मनोविज्ञान से आएँगे 10 प्रश्न 10 अंक के, तो 65 नंबर का तो यही हो गया सर, इसमें मैं कितना कर पा रहा हूँ सोच रहा हूँ सर, मैं कंप्यूटर से 26-27 प्रश्न निकाल सकता हूँ क्या, मैं गणित से 22-23 प्रश्न निकाल सकता हूँ क्या, मैं बाल मनोविज्ञान से 7-8 प्रश्न निकाल सकता हूँ क्या। मतलब मोटे मोटे तौर पे 65 में लगभग 50-55 प्रश्न यहाँ से मुझे टच करते बन रहा है क्या, सही करते बन रहा है क्या, ऐसा सोचना होगा आपको। नहीं बन रहा है तो कहाँ पे कमी है, उस कमी को दूर करना पड़ेगा आपको। 35 दिन बहुत है भाई, अगर आप सोचेंगे सही तरीके से तो। तो 30 नंबर का कंप्यूटर आएगा, 25 नंबर का गणित आएगा, 10 नंबर का बाल मनोविज्ञान, यहाँ से कितना कर पा रहा हूँ, यहाँ से कितना कर पा रहा हूँ, यहाँ से कितना कर पा रहा हूँ। 5 नंबर का हिंदी आएगा, वहाँ से कितना स्कोर कर पा रहा हूँ। 5 नंबर का अंग्रेजी आएगा, 5 नंबर का छत्तीसगढ़ आएगा, 5 नंबर का करंट अफेयर आएगा, 15 नंबर का इंडियन जीएस आएगा। तो आपको थोड़ा सा एनालिसिस करना होगा कि किस पोर्शन में मेरी पकड़ अच्छी है, कहाँ से मैं कितने प्रश्न लगा सकता हूँ, कहाँ पर और अगर मैं और पढ़ाई करूँ उस विषय को और अच्छा करूँ तो वहाँ से प्रश्न बनने की संभावना और हो जाएगी। तो उन विषयों को और पढ़िए अभी बचे समय में। आपको लगता है कि हिंदी सर मेरा ठीक है, 5 में 4 प्रश्न तो मैं लगा ही लूँगा, कंफर्म है। हिंदी के हमेशा मैं व्यापम में प्रश्न लगाता आया हूँ तो 5 में 4 लगा ही लूँगा, तो हिंदी का थोड़ा मोड़ा बस पढ़ते रहो, टच में रहो हिंदी के।
अगर आपको लगता है कि सर मैं कंप्यूटर के बहुत सारे एग्जाम्स दिया हूं, कंप्यूटर के दो दो बुक पढ़ के बैठा हूं, टेस्ट पेपर दे रहा हूं, व्यापम के प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन पेपर उठाया हूं, तो कंप्यूटर मुझसे लग जा रहा है, मैक्सिमम क्वेश्चंस कंप्यूटर के मैं लगा रहा हूं, तो कंप्यूटर को केवल एमसीक्यूज लगाते रहो, कोशिश करते रहो, रिवीजन करते रहो। गणित में अगर कमी लग रही है कि गणित में सर मेरे को थोड़ा कमी लग रहा है क्योंकि वार्डन में ज्योमेट्री का पोर्शन थोड़ा ज्यादा है, ज्योमेट्री में मेरे को तकलीफ आ रही है, तो ज्योमेट्री को पढ़ो, पढ़ा जा सकता है। इतने सारे वीडियोस मैंने यूट्यूब में डलवाए हैं, आप देखिए ज्योमेट्री कितना आसान है। जो बच्चे पढ़ रहे हैं मेरे साथ में 12 जुलाई वाले बैच में, या फिर मेरे मैथ्स वाले सेपरेट बैच में, या फिर जो कोर्सेस हमारे चलते हैं उसमें मैं पढ़ाता हूं, तो बच्चे खुश होकर ज्योमेट्री लगा रहे हैं भाई। अभी अभी जो शिक्षक भर्ती परीक्षा के लिए जो टेट का आयोजन हुआ था, सीजी टेट का, वर्ग दो और वर्ग तीन में, तो वर्ग दो में तीस में से दस प्रश्न आए थे ज्योमेट्री के, दस के दस बच्चे लगा के आए हैं, सारे प्रश्न उनको क्लास नोट से मिले हैं, सारे प्रश्न। तो पढ़ने से सब बनेगा। आप सोचेंगे पढ़ना नहीं है फिर प्रश्न बन जाए तो नहीं बनेगा। गणित में अगर लग रहा है ज्योमेट्री का पोर्शन टफ है सर, अभी भी कमजोरी ज्योमेट्री बनी हुई है, तो ज्योमेट्री पे काम करो, ज्योमेट्री को ठीक किया जा सकता है, बिल्कुल ठीक किया जा सकता है ज्योमेट्री को, इतना टफ नहीं है। वो नाम बस बचपन से ऐसा बोल दिए हैं तो आपको लगता है कि ज्योमेट्री टफ है, कैसे हम त्रिभुज को समझेंगे, चतुर्भुज को समझेंगे, वृत्त को समझेंगे, थ्योरम्स कैसे पढ़ेंगे, घन घना बेलन कैसे पढ़ेंगे, वो दिमाग में बस चलता है, है बहुत आसान। थोड़ा सा ध्यान देके पढ़ेंगे तो चीजें बहुत आसान लगेंगी आपको। तो आपको पहले तो अपने आप में एक अंदर से विश्वास जगाना होगा कि हाँ एग्जाम निकलेगा। कितने लोग फॉर्म भरे, कितने लोग एग्जाम में बैठे, वो सब चिंता छोड़ दीजिए। आपका काम है कर्म करना, फल की इच्छा मत करिए, कर्म करते रहिए। कमी कहां पर है वो सोचिए। ये सिलेबस पूरा आपके सामने है कि पांच नंबर का हिंदी है, पांच नंबर का अंग्रेजी है, पंद्रह का इंडियन जीएस है। एक बार पूरा रिवीजन करना इंडियन जीएस को, छोड़ के मत जाना। एक जो नोट्स आपने बनाई होगी या फिर किसी भी कोचिंग की बुक होगी या मार्केट में जो भी बुक होगी जिसमें एक ओवरऑल पूरा का पूरा जीएस को कवर किया होगा, वो पूरे जीएस को एक बार रिवीजन कर ही लेना। वहां से आपको पंद्रह प्रश्न मिलेंगे। अब सब्जेक्ट वाइज देखोगे तो प्रश्नों की संख्या कम दिखेगी, लेकिन ऐसे हर सब्जेक्ट को छोड़ दोगे तो पंद्रह नंबर पूरा खत्म हो गया ना यार। रिवीजन करके जाओ, कॉन्फिडेंस रहे, कॉन्फिडेंस का ही खेल है पूरा। अगर मैं भारत के इतिहास को चार महीने से नहीं पढ़ा हूं ना, और भारत के इतिहास का कोई प्रश्न आया तो नहीं बना पाऊंगा। अगर मैं रिवीजन करके गया हूं, एक मोटे मोटे तौर पे मैंने एक बार टच में रहा हूं, मैं रिवीजन करके गया हूं, तो प्रश्न आएगा तो बनेगा ही मेरे से। ऑप्शंस एलिमिनेट कर दूंगा, थोड़ा मोड़ा सोच समझ के बना ही क्या आऊंगा प्रश्न को। यह कॉन्फिडेंस का खेल है पूरा जीएस। आप टच में रहेंगे तो आपको लगेगा कि आपको चीजें आती हैं, आप टच में नहीं रहेंगे तो आपको लगेगा चीजें आपको आती ही नहीं है। तो केवल ये कॉन्फिडेंस का खेल है, मानसिक तौर पे पूरा गेम चलता है ये, पूरा मानसिक तौर पे। तो आप टच में रहिए, एक बार हिस्ट्री को जो जो लिखा है सिलेबस में उसको पूरा रिवाइज कर दीजिए। भले आप पेज खोल के ऐसे बस रीड करते जा रहे हैं, करते जाइए, अपने आप को संतुष्टि दीजिए एक बार।
प्रश्न बन जाएँगे वो। संविधान जो जो लिखा है एक बार पूरे को, एक बार पूरे को बैठ के रिवाइज कर लीजिए। ऐसे मैं रटने नहीं बोल रहा हूँ कि पूरा रट के जाइए, एक बार ओवरव्यू एक बार देख लीजिए कि हाँ जो जो सिलेबस में है वो सारी चीजें मैंने देखी हैं। उधर से प्रश्न अगर आया तो मैं सोच समझ के ऑप्शंस को एलिमिनेट करके दिमाग लगा के इधर उधर करके चीजों को बना ही लूँगा मैं। कॉन्फिडेंस तो रहेगा कम से कम कि हाँ मैंने पूरे सिलेबस को कवर किया है। सौ में सौ नंबर पढ़ के आए हो तब जाके आपका कॉन्फिडेंस बोलेगा कि अस्सी नब्बे कर सकते हो। अस्सी नब्बे नंबर का पढ़ के जाओगे तो फिर अस्सी नब्बे नंबर तो ला ही नहीं सकते, पूरा कॉन्फिडेंस ही का खेल चलेगा वहाँ पे। तो आप थोड़ा सा एक बार पूरे सिलेबस को पढ़ के जाना पहली बात तो। तो इंडियन जीएस को बहुत सारे बच्चे बोल रहे हैं छोड़ दूँ क्या, मत छोड़ो पहली बात तो। नोट्स तो बना ही होगे आप, सारे नोट्स बनाए होंगे, इतना समय हो गया आप लोगों को पढ़ते तो नोट्स तो बना ही होगे, उस नोट्स को रिवाइज कर लो। नोट्स को रिवाइज नहीं कर रहे हो तो फिर आप क्या करो, तो फिर आप देख लो कोई मार्केट से बुक उठा लो, एक बार एक, एक ओवरव्यू पूरा का पूरा जीएस का देख के जाओ। तो जीएस को छोड़ना नहीं है भाई, हिंदी अंग्रेजी किसी विषय को नहीं छोड़ना, इवन करंट अफेयर को भी पढ़ो। गणित को लेकर के बच्चों को समस्या बनी हुई है अभी भी, बहुत सारे यूट्यूब में कमेंट आते रहते हैं, गणित को लेकर के समस्या अभी भी बनी हुई है। तो गणित को लेकर के छात्रों की मांग पर ही मैंने एक बैच प्लान किया है गणित को लेकर के, क्योंकि गणित विषय में खासकर ज्योमेट्री जो है ये समस्या पैदा कर रहा है। तो गणित को लेकर के मैंने एक बैच प्लान किया है, वो बैच जो है उसकी जानकारी एक बार मैं देता हूँ, उस बैच में कैसे पढ़ाऊँगा वो सारी बातें भी आपको समझाता हूँ। तो छात्रावास अधीक्षक परीक्षा को लेकर के गणित के लिए एक विशेष बैच हमने प्लान किया है। तो गणित का जो विशेष बैच हमने प्लान किया है ये आपका स्टार्ट होने वाला है तेरह अगस्त से। तेरह अगस्त से शाम सात बजे से साढ़े आठ बजे तक कक्षाएँ चलेंगी। शाम सात बजे से साढ़े आठ बजे तक प्रतिदिन डेढ़ घंटे की क्लासेस होंगी। तीस दिन की कक्षाएँ हैं, यानी कि पैंतालीस घंटे की कक्षाएँ, पैंतालीस घंटे की। तो पैंतालीस घंटे की कक्षाएँ हैं, पैंतालीस घंटे में वार्डन का गणित किया जा सकता है। मैं अगर बोलेंगे ना कि आरआई पटवारी का मैथ्स को पूरा करा दो पैंतालीस घंटे में नहीं करा पाऊँगा भाई, क्योंकि आरआई पटवारी मंडी इंस्पेक्टर इनमें गणित का बहुत सारा सिलेबस है। cgpsc प्री का सिलेबस बोलेंगे ना आप मैथ्स का करा दो पैंतालीस दिन में नहीं करा पाऊँगा। वार्डन का सिलेबस को मैं करा सकता हूँ, क्योंकि वार्डन के सिलेबस को देखेंगे तो लिमिटेड चैप्टर्स लिखे हुए हैं, उन्हीं चैप्टर्स पे आपको हथौड़ा मारना है। तो वार्डन के सिलेबस को मैं करा सकता हूँ, इसीलिए मैं ये बैच भी लेकर के आया हूँ। अगर आप आरआई का एग्जाम होता, पटवारी का एग्जाम होता और आप बोलते कि तीस दिन में पूरे सिलेबस को करा देना सर, डेढ़ डेढ़ घंटे क्लास लेके, तो मैं आपको तैयार कर देता, कॉन्फिडेंस आपके अंदर ला देता गणित को लेकर के, लेकिन पूरे सिलेबस को ऐसे एक एक चैप्टर पढ़ा पढ़ा के खत्म नहीं कर पाता। लेकिन वार्डन के सिलेबस को मैं पैंतालीस घंटों में खत्म कर सकता हूँ, बहुत शानदार तरीके से खत्म कर सकता हूँ।
और वहाँ से एक भी चीज़ आपको बाहर से नहीं मिलने वाली। यह भी आपको श्योरिटी के साथ कह रहा हूँ। ये वीडियो ऑन रिकॉर्ड बोल रहा हूँ मैं कि जितना मैं 45 घंटों में पढ़ाऊँगा, एक भी प्रश्न आपको गणित का 25 में से बाहर से नहीं मिलेगा। जो मेरे क्लास नोट्स और प्रैक्टिस शीट पे काम करके जाएगा 25 के 25 प्रश्न आपको मिलेंगे आपके क्लास नोट्स और प्रैक्टिस शीट से। यह भी श्योरिटी के साथ बोल सकता हूँ मैं, क्योंकि वार्डन का सिलेबस लिमिटेड है। तो ये क्लास जो होगी तेरह अगस्त से प्रारंभ होगी। शाम सात बजे से साढ़े आठ बजे तक प्रतिदिन क्लासेस चलेंगी, कोई गैप नहीं होगा। शाम सात बजे से साढ़े आठ बजे तक डेढ़ घंटे की क्लासेस डेली चलेंगी। पैंतालीस घंटे की टोटल कक्षाएँ होंगी। और अगर बात करूँ मैं तो एक महीने की तैयारी है ये, एक महीने की तैयारी। तीस दिन की कक्षाएँ मतलब 45 घंटे की टोटल कक्षाएँ हैं। ये बैच जो होगा ये ऑफलाइन नहीं चलेगा। ऑफलाइन नहीं चलाने के पीछे का एक कारण यही है कि क्लासेस रुके ना, डेली क्लासेस चलते रहें। मैं कहीं पे भी हूँ, क्लासेस डेली चलते रहें। तो classes online live plus recorded form में चलेंगी, मतलब आप लाइव जुड़ेंगे मेरे साथ, आप पूरा पढ़ेंगे, उसी को रिकॉर्डेड फॉर्म में बाद में भी आप देख सकते हैं। तो वार्डन का पूरा सिलेबस कवर होगा, ज्यामिति की विशेष विशेष कक्षाएँ शामिल हैं, क्योंकि ज्यामिति से 12 से 13 प्रश्न आने तय हैं, आपको पता होगा। चार इकाइयाँ लिखी हैं सिलेबस में, जिसमें दो में ज्यामिति के चैप्टर्स हैं और दो में बचे चैप्टर्स हैं। तो 12 से 13 प्रश्न ज्यामिति के आपको मिलेंगे ही। 25 में 25 का लक्ष्य लेके चलेंगे अपन और लाएँगे देखना। 12 जुलाई वाले जो बच्चे हैं वो कॉन्फिडेंस के साथ बोल रहे हैं कि सर मैथ्स में कॉन्फिडेंस आ गया है, ज्योमेट्री के प्रश्न आए तो भी बनेंगे और नॉर्मल चैप्टर्स जो हैं वो तो बनेंगे ही हमसे। तो ये बैच 13 अगस्त से आरंभ हो रहा है, एक महीने लगातार क्लासेस चलेंगी, डेढ़ घंटे प्रतिदिन क्लासेस चलेंगी। हो सकता है संडे वगैरह को मैं लंबी क्लासेस प्लान करूँ, सैटरडे संडे को चार घंटे पाँच घंटे छह घंटे की लंबी क्लासेस प्लान करूँ। और जो भी बच्चे इस बैच से जुड़ेंगे उन सभी बच्चों को मैंने प्लान करके रखा है ज्योमेट्री का एक मैराथन क्लास, महा मैराथन क्लास ज्योमेट्री का। तो महा मैराथन क्लास मैंने ज्योमेट्री का प्लान करके रखा है। ये महा मैराथन क्लास जो है ये लगभग 9 से 12 घंटे का चलेगा, जैसा मैंने शिक्षक भर्ती परीक्षा में टेट के लिए लिया था। जो टेट का आयोजन हुआ तो वहाँ पर जो मैंने महामैराथन क्लास ली थी, वैसा ही एक ज्योमेट्री के लिए लूँगा और एक बचे चैप्टर के लिए, जो बचे हुए चैप्टर्स हैं उनके लिए भी एक महामैराथन क्लास मैंने प्लान की है। तो दो महामैराथन क्लास में लेकर के आऊँगा। चार इकाई हैं, दो इकाई जो है ज्योमेट्री की है उसके लिए अलग से पूरा महामैराथन, और दो इकाई जो बचेंगी जिसमें औसत है, प्रतिशत है, लाभ हानि है, चाल समय दूरी है, इसके अलावा साधारण ब्याज है जो लसमस है, इसका एक पूरा मैराथन चलेगा और ज्योमेट्री का पूरा एक मैराथन चलेगा। बहुत काम कराऊँगा, ये ओपन नहीं रहेगा इस बार, ध्यान रखिएगा, यूट्यूब में नहीं रहेगा ये महामैराथन क्लास। इस बार उड़ान के बच्चों के लिए ही हमने प्लान किया है, क्योंकि ऑलरेडी उड़ान कितने सारे बच्चे हो जाते हैं, तो उड़ान के बच्चों के लिए ही हमने प्लान किया है। जिस ऐप में आपकी क्लासेस चलेंगी रेगुलर, उसी ऐप में ये महामैराथन क्लास आपको दिखाई देगी।
तो ये डेढ़ घंटे की क्लासेस तो डेली चलेंगी, लेकिन ये आप सभी को फ़ायदा मिलेगा महामैराथन क्लास का, ज्योमेट्री का एक महामैराथन क्लास और बचे चैप्टर्स का एक महामैराथन क्लास। मैथ्स में 25 के 25 नंबर आपको मिलेंगे अगर आप मेरे साथ बने रहेंगे तो। 45 घंटे बहुत हैं, जितना जल्दी हो सके पंजीयन कर लीजिए, एडमिशन ही ले लीजिए। आप लोगों को पता है कि कुछ भी चीज़ें बाहर से नहीं आने वाली हैं, सब कुछ क्लास नोट से आएगा, मेहनत आप लोगों को करनी है मेरे साथ में, तो एडमिशन ही ले लीजिए। डेमो क्या देखना, एडमिशन ही लीजिए, इनमें से किसी भी नंबर पर संपर्क करिए, एडमिशन ही ले लीजिए। फ़ीस भी हमने न्यूनतम रखी है, छात्रों की मांग पे ही हमने बैच लाया है। तो जो फ़ीस है वो आठ सौ निन्यानवे रुपए है मात्र, और उड़ान के विद्यार्थियों हेतु सात सौ निन्यानवे रुपए है। उड़ान में अगर कभी आपने क्लासेस की हैं तो आपके लिए फ़ीस मात्र सात सौ निन्यानवे रुपए है। जियो का रिचार्ज आ जाता है भाई इतने में तो, और सोचो ये बैच आपका कैरियर बनाएगा, हॉस्टल वार्डन में सिलेक्शन के पास पहुंचाएगा। ये तो रिचार्ज का फ़ीस है भाई इतना तो आप रिचार्ज कर लेते हैं इतने का तो, और यहाँ हम पूरा मैथ्स दे रहे हैं आपको हॉस्टल वार्डन का सात सौ निन्यानवे और आठ सौ निन्यानवे में। इतने में तो रिचार्ज आ रहा है आजकल, एक महीने, दो महीने, तीन महीने का। इतने में आपको पूरा का पूरा बैच हम प्रोवाइड कर रहे हैं, मैथ्स का पूरा वार्डन का बैच, कंप्लीट मैथ्स का कवरेज होगा, महामैराथन क्लासेस का लाभ मिलेगा आप सभी को जो इस बैच से जुड़ेंगे। तो जल्द ही इन दिए गए नंबर्स पे संपर्क करिए और एडमिशन लीजिए, डेमो छोड़िए, सीधे रेगुलर लिंक मांगिए, एडमिशन लीजिए, इनमें से किसी भी नंबर पे संपर्क कर लीजिए। Classes online live plus recorded होंगी, ऑनलाइन लाइव प्लस रिकॉर्डेड। तो गणित का विशेष बैच है, एक महीने की तैयारी पूरी चलेगी, 45 घंटे की क्लासेस हैं, ऑनलाइन लाइव प्लस रिकॉर्डेड है। डाउट तुरंत आप पूछ सकते हैं क्योंकि लाइव आप मेरे साथ जुड़ेंगे, कहीं पे समस्या नहीं आएगी। गणित की ज़िम्मेदारी मेरे पे छोड़िए और कहीं ना कहीं आप ये मान के चलिए कि गणित विषय सिलेक्शन में सबसे बड़ी भूमिका निभाने वाला है, सबसे बड़ी भूमिका गणित विषय निभाएगा सिलेक्शन में। तो सिलेक्शन में सबसे बड़ी भूमिका गणित विषय निभाएगा, तो गणित विषय को पढ़ना ही पड़ेगा। और विश्वास रखिए मेरे पे, उड़ान पे आपको कहीं पे कोई कमी नहीं मिलने वाली। आपका नोट्स और प्रैक्टिस सेट, इससे बाहर कुछ नहीं आएगा। 25 में 25 का लक्ष्य लेके चलेंगे अपन। तो ये बैच 13 अगस्त से प्रारंभ हो रहा है, 13 अगस्त से। तो शाम सात बजे से साढ़े आठ बजे तक प्रतिदिन क्लासेस चलेंगी। तुरंत फोन करिए, अपना एडमिशन लीजिए। फ़ीस आठ सौ निन्यानवे और सात सौ निन्यानवे है। ऑनलाइन जुड़िए लाइव, साथ में रिकॉर्डेड का सुविधा भी आपको मिलेगा। महामैराथन क्लास का लाभ लीजिए, डेली प्रतिदिन डेढ़ डेढ़ घंटे की क्लासेस चलेंगी ही। और महामैराथन में देखना तो आपको पहले एक बार मैं बेस बनवा लूँगा पूरा, उसके बाद महामैराथन क्लास लेके आऊँगा इस महीने के एंड में या अगले महीने के स्टार्टिंग में, जब तक आप लोग का बहुत कुछ कवरेज हो जाएगा। तो महामैराथन क्लास में आप लोग खुद से रिस्पॉन्स दोगे, शानदार तरीके से रिस्पॉन्स दोगे।
तो थोड़ा सा लेकिन आप लोगों को मेहनत करनी पड़ेगी मेरे साथ में, और मेहनत करने को आप तैयार हैं, मैं तो तैयार हूँ ही। तो जुड़िए इस बैच से। देखो मैथ्स के अगर सिलेबस की बात करूँगा मैं, तो मैथ्स के सिलेबस में क्या-क्या पढ़ना है आपको, तो मैथ्स के सिलेबस में लस मस लिखा है, लस और मस कहने का मतलब एलसीएम और एचसीएफ, ये चैप्टर लिखा है। औसत लिखा है, एवरेज। इसके बाद देखेंगे तो प्रतिशत लिखा है, परसेंटेज। इसके बाद लाभ हानि मतलब प्रॉफिट एंड लॉस। इसके बाद लिखा है कहीं ना कहीं साधारण ब्याज को, साधारण ब्याज, साधारण ब्याज मतलब सिंपल इंटरेस्ट। इसके बाद लिखा है चाल समय दूरी, स्पीड टाइम डिस्टेंस, चाल समय दूरी। इसी में कवर करेंगे अपन रेलगाड़ी के क्वेश्चंस को। थोड़ा सा समय और कार्य को भी पढ़ाऊँगा आपको। समय और कार्य आने का संभावना कम है, लेकिन कुछ बेसिक प्रश्नों पे काम करा दूँगा मैं। ये चैप्टर्स लिखे हुए हैं, ये लिखा नहीं है लेकिन इसके कुछ प्रश्न करा दूँगा मैं। इसके अलावा पूरा का पूरा ज्योमेट्री का सेक्शन है। ज्योमेट्री के सेक्शन में आपको कवर करना होगा रेखा और कोण। रेखा और कोण शानदार तरीके से होगा। इसी में बहुभुज पढ़ेंगे, बहुभुज, बहुभुज के आंतरिक कोणों का योग, बहुभुज के बाह्य कोणों का योग, प्रत्येक आंतरिक कोण, प्रत्येक बाह्य कोण, विकर्णों की संख्या, बहुत कुछ है। तो लाइन एंड एंगल, इसके बाद पूरा का पूरा क्षेत्रफल पढ़ेंगे, क्षेत्रफल, एरिया, इसमें त्रिभुज पढ़ेंगे, चतुर्भुज पढ़ेंगे, वृत्त पढ़ेंगे, अलग-अलग प्रकार के त्रिभुज, अलग-अलग प्रकार के चतुर्भुज, अलग-अलग वृत्त में त्रिज्याखंड का क्षेत्रफल, त्रिज्याखंड के चाप की लंबाई, अर्धवृत्त, ऐसे सब कवर करेंगे। इसके बाद आयतन, आयतन में सिलेबस में लिखा केवल घन और घनाभ है, घन और घनाभ, वॉल्यूम, घन और घनाभ लिखा है, लेकिन बेलन को तो पढ़ाऊँगा ही, बेलन के प्रश्न बने हैं। थोड़ा सा शंकु और गोला का भी जानकारी दूँगा कि प्रश्न अगर आ गया तो फंसेंगे नहीं आप, शंकु और गोला का भी जानकारी दूँगा। इसके अलावा कुछ प्रमेय, इंपॉर्टेंट थ्योरम्स पढ़ेंगे, त्रिभुजों की सर्वांग समता समरूपता को देखेंगे, और व्यापम में जितने भी प्रश्न थोड़े से अलग वैरायटी के ज्योमेट्री के आए हैं वो सारे प्रश्नों को लास्ट में कराऊँगा। इतना सिलेबस तो है। लगभग 45 घंटों में मैंने ऐसा प्लान किया है, 25 घंटे मैं इसको देने वाला हूँ। 45 घंटों में लगभग मैंने सोचा है 25 घंटे ये वाले सेक्शन को दूँगा और लगभग 20 घंटे ये वाले सेक्शन को देने वाला हूँ मैं। इसके अलावा शनिवार रविवार को एक्स्ट्रा क्लासेस जो मैं लूँगा वहाँ पे थोड़ा सा अलग से समय निकल जाएगा, जिसमें और तैयारी स्ट्रांग कर लेंगे अपन। पूरा अच्छी से तैयार कराऊँगा शानदार तरीके से। क्लास नोट्स को पढ़ के जाइएगा, रट के जाइएगा, उससे बाहर नहीं मिलेगा। महामैराथन क्लास लूँगा नौ नौ बारह बारह घंटे की, वहाँ पर ज्योमेट्री के और कंसेप्ट आपके क्लियर हो जाएँगे, पूरा रिवीजन हो जाएगा। इन चैप्टर्स का महामैराथन क्लास लूँगा, वहाँ पर इन चैप्टर्स पे काम बहुत तगड़ा हो जाएगा आपका।
तो जुड़ सकते हैं आप, डरिए मत, विश्वास रखिए और देखो अपना काम है कर्म करना, कर्म करिए, ईमानदारी से मेहनत करेंगे। अगर आपकी मेहनत भगवान देख रहा है, आपने ईमानदारी से मेहनत की है तो आपको सक्सेस भी मिलेगा। लेकिन आप थकिए मत, हारिए मत, टूटिए मत, जब तक एग्जाम नहीं होता लगे रहिए। कोई बोल देगा ना कि मेरे को कंफर्म पता है तेरा नहीं होगा, तो भी आपका काम है मेहनत करना। क्या करेंगे, नहीं होगा ये सोच के थोड़ी नहीं पढ़ेंगे आप। पढ़ना तो है ही ना आपको, पढ़ना तो पड़ेगा आपको, आज नहीं तो कल पढ़ना तो पड़ेगा। इस फील्ड में आए हैं तो पढ़ना पड़ेगा। पढ़ते रहिए, पढ़ते रहिए, एग्जाम तक पूरा एफर्ट मारिए, जितना आपके में दम है उतना एफर्ट मारिए। हुआ तो बहुत अच्छी बात है, नहीं हुआ तो आगे के लिए तैयारी और पुख्ता है मेरी। समझ आ रहा? नहीं पढ़ के क्या होगा, नहीं पढ़ के तो ये एग्जाम निकलेगा नहीं, आगे के एग्जाम भी नहीं निकलेंगे। तो पढ़ते रहिए, पढ़ते रहिए, जब तक आपकी हिम्मत है पढ़ते रहिए, छोड़ना नहीं है, गिव अप नहीं करना है, लड़ना है, लड़ते रहिए जब तक एग्जाम में सिलेक्शन नहीं होता तब तक लड़ना है आपको, गिव अप तो करना ही नहीं, आखिरी मोमेंट तक लड़ना है, एग्जाम का आखिरी सेकंड तक लड़ना है आपको। ये आप में दिखना चाहिए कि हाँ मैं लड़ने को तैयार हूं, तब जाके आपका ये एग्जाम निकलेगा, नहीं निकला तो अगला एग्जाम का संभावना बनेगा, तब भगवान को आपकी मेहनत दिखेगी, तब आपका एग्जाम निकलने वाला है। तो लड़ना तो पड़ेगा, पढ़ना तो पड़ेगा आपको, तो उसके लिए तैयार हो जाइए और इसको बिल्कुल भी देख के मत डरिए, इसको देखिए, ये स्ट्रेटेजी बनाइए, इसकी स्ट्रेटेजी बनानी है आपको, कैसे ये लाया जाए, ये स्ट्रेटेजी बनानी है मेरे को, ये स्ट्रेटेजी बनी तो मेरा काम हो गया, ये तो मेरे को देखना ही नहीं है। फालतू लोग भी बैठेंगे इसमें जो जबरन फॉर्म भर दिए हैं, खाली सोच के फॉर्म भर दिए हैं, फ्री सोच के फॉर्म भर दिए हैं, दो साल से तैयारी नहीं किए हैं, चार साल से पढ़ाई छोड़ दी, वैसे लोग भी फॉर्म भर दिए हैं। तो आप उनका मत सोचो, आप इसको सोचो, उधर ध्यान ही नहीं देना है, इधर ध्यान देना है, इधर ये कैसे लाया जाए। मैथ्स में 25 में 25 मिलेगा नोट्स से आपको, लेकिन आपको नोट्स प्रॉपर पढ़नी पड़ेगी, रटनी पड़ेगी, प्रैक्टिस शीट को सॉल्व करना पड़ेगा। मैं इसकी जवाबदारी ले रहा हूं, अगर आपके नोट्स से नहीं मिला तो आप मुझे बोलिए, आपके नोट्स आपके प्रैक्टिस शीट से लगभग सारे प्रश्न नहीं मिले तो मुझे बोलिए आप मैथ्स के लिए। ज्योमेट्री आपको मैं सिखा दूंगा, आप मेरे वीडियोस देखिए यूट्यूब के, आप रैंडम वीडियोस डलते हैं यूट्यूब में, तो उसी को देख के आपको लगेगा कि ज्योमेट्री समझ में आ रहा है। बच्चों को मैंने त्रिभुज एक्चुअल में समझाया कि त्रिभुज का कब कौन सा फॉर्मूला, क्यों, चतुर्भुज का कब कौन सा फॉर्मूला, कहां से आया, क्यों लग रहा है, ये एक एक पॉइंट पे काम करा रहा हूं बच्चों को मैं। आप फीडबैक ले लीजिए 12 जुलाई वाले बच्चों से, 20 मार्च के जो मेरे मैथ्स वाले सेपरेट बैच वाले बच्चे हैं, आप उड़ान के जितने भी बच्चे हैं फीडबैक लीजिए, आपको समझ में आएगा कि एक एक पॉइंट पे काम कराया जा रहा है, उनको तैयार किया जा रहा है। तो आप बिल्कुल आ सकते हैं, इस बैच से जुड़ सकते हैं, आपको फायदा ही मिलेगा, बहुत शानदार फायदा मिलेगा। फीस भी हमने न्यूनतम रखी है 899 और उड़ान के जो विद्यार्थी हैं उनके लिए 799। इनमें से किसी भी नंबर पे व्हाट्सएप कर दीजिए, आपको ऑनलाइन क्लास की लिंक दे दी जाएगी, जहां पर 13 अगस्त से क्लासेस आरंभ हो जाएंगी।
तो बिल्कुल जुड़िए और अपनी तैयारी को शानदार करिए और सिलेक्शन लीजिए। मैं मिलूंगा आपसे अगले वीडियो में कुछ नई जानकारी के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।